मैं मां हूं धर्ती मां प्रेम बहुत सुन्दर बहुत कोमल भावना है प्रेम जीवन में रंग भरता है जीवन को प्रेर्णा देता है बल देता है शक्ति देता है परन्त प्रेम त्याक चाहता है अर्पन चाहता है अपने प्रेम के लिए जो त्याक कर सकता है अपने आपको जो प्रेमिका को अर्पित कर सकता है वही सच्चा प्रेमी है यदि प्रेम पाने के लिए कोई अपनी राजसत्ता या बल का प्रयोग करे तो फिर वो कितने ही सच्चे प्रेम का दावा करे उसके प्रेम के आगे प्रश्ण चिन्न खड़ा हो जाता है रहलाद जैसे उदार और सज्जन व्यक्ति का पुत्र ऐसा कारे करे तो देखकर और भी दुख होता है यूवराज विरोचन ने दीपावली को उसकी कुटिया से ले जाकर अपने पिता प्रहलाद को एक बड़ी कठोर परिक्षा में डाल दिया है देखना ये है कि पुत्र की इस कर्दूट से प्रहलाद पर क्या बीटती है मैं कोई निर्णे नहीं ले पा रही हूँ कुल गुरू यूवराज विरोचन और रिशी पुत्र सुधनवा के बीच मैं सुयम को उस नौका की भांती पा रही हूँ जो बीच मजधार में है और नदी के दोनों तट उसे अपनी और आने का संकेत कर रहे है किन्तो इस नौका को किसी एक तट का ही संकेत स्विकार करना होगा प्रशन किसी एक तट के संकेत को स्विकार करने का नहीं प्रश्न तो दूसरे तट के संकेत को अस्विकार करने का है और इसी स्थान पर पहुँचके मैं स्वयम को अस्विकार कर दें तो आपका क्या उत्तर होगा कुरुदेव मैं देवी दीपावली को इसी कारण आपके आश्रम में लेकर आया हूं मैं चाहता तो इन्हें राजभावन में भी लेके जा सकता था किन्तु मैंने सोचा कि राजभावन में रहेकर देवी ये ना सोचे कि मैं उनपर कोई दबाव डाल रहा हूं कि इसी की पुत्री इशी शुक्रा चारे के आश्रम में स्वायम को अधिक स्वाचन और थिस्वतंत्र समझेंगे अवस्षिंश एस मिसी पुत्तरीacak चुन्हीं स्वाकत है कि तुम यहीं समझो कि तुम अपने पिता श्री रिशी वत्स के आश्रम में ही हो धन्यवाद कुल गुरू देवी यदि मेरे कारण आपको कोई कश्ट हुआ हो तो मुझे खेद है रणाम गुरुदेव मुझे खेद है पुत्र मुझे अध्यंत खेद है कि महराज प्रहलाज जैसी नयप्रे राजा और महान विश्वभक्त का पुत्र अपने पिता की माज से विजलित हो गया यह दुख की ही नहीं लज्जा की भी बात है एक युवराज ने अपने अधिकारों का दुरुपयोग करके एक रिश्वभुत्र का अपमान किया है एक बार तो मैंने भी सोचा एक बार मैंने भी सोचा कि उसके राज बल का उत्तर उसे अपने तपो बल से उसे उसी स्थान पड़ दे दू किन्तु फिताश्री मैंने साईयम से कारे लिया साईयम और धैरे ही रिशिगण की विशेशता है पुत्र शक्ते और अधिकारों में राजभवन से कमना होते हुए भी रिशिया अश्रम का गौरव विसी में है कि यहां सक्ता और लालसा का राज नहीं होता परन तु यह ने समझ लेना कि मैं इस अपमान को सह जाओंगा क्योंकि मात्र मेरे पुत्र की बात होती तो मैं मौन धारंग कर लेता परन तु बात इससे आगी बढ़ चुकी है बात यहां पहुची है कि क्या राजभवन इतनी सरलता से रिशिया अश्रम को ललका सकता है उसकी अभेल ना कर सकता है बतो विरोचन दीपावली को लेकर कहां गया है पुत्र चातेस हमें उसने कहा था कि रिशिवत्स की पुत्री दीपावली को तैत्य गुरु शुक्राचारी के आश्रम में रखेगा इसका अर्थ यह हुआ पुत्र ये विश्वासपूरवक नहीं कहा जा सकता कि माहराज प्रहलात को इस घटना की सूचना है भी या नहीं पर उन्ति से कोई अंतर नहीं परता एक राजा को अपने राज्य में होने वाली हर प्री और अप्री घटना की जानकारी होना अनिवाली है मैं सब तरिश्यों की एक सभा बोलाऊंगा और महाराज प्रहलात को उसमें उपस्थित होना होगा और अपने पुत्र के दुशकर्म के लिए उत्तर देना होगा पुत्र सुधन्वा पनिक भी चिंता न करो वत्सपुत्री दीपावली मात्र तुमें प्राप्त होगी मात्र तुमें महाराज स्वामी क्या हुआ महारानी शमा करें महाराज आने आपको गहरी में से उठाया पर महाराज बात ही कुछ ऐसी है क्या बात है आराज एक तपस्वी पधा रहे है और वे आपसी इसी समय मिलने का हट कर रहे है मैंने उन्हें बहुत समझाने का प्रयास किया कि भेग भोर होने पर ही संभव है पर वे नहीं माने महाराज यदि कोई तपस्वी आधी रात को हमसे मिलना चाहता है तो कोई असाधारन कारण ही हो सकता है और देवी तपस्वी और रिशी का स्थान बहुत उंचा होता है वे हमारे राज्ये के करमचारी नहीं है जिन पर करमचारियों की नियम और विधान लागू किये जा सके वे किसी भी समय हमसे मिलने का अधिकार रखते है तो स्वामी उन्हें यहां आने की अनुमती दे दी जाए नहीं मैं स्वायम उनकी सेवा में जाओंगा प्रणाम है रिशीदेव प्रहलात के राजभवन में आपका स्वागत है यह शस्वी भवा आधि रात में आने का कारण मैं इसले नहीं पूछ रहा हूं कि मुझे आपके आने से कोई कष्ट हुआ है केवल इसले पूछ रहा हूं कि आपको स्वयम यहां आने में कष्ट हुआ होगा मुझे सब्तरशी गण ने आप तक एक संदेश पहुचाने का आदेश दिया है क्या ग्या है सब्तरशी गण की वो चाहते हैं कि कल प्राता है दर्म शेत्र में आयोजित उनकी सभा में आप उपस्तित हों मेरा सौभाग क्या पर कोई विशेश समस्या है वे आप से कुछ प्र में प्रश्ण पूछना चाहते हैं तो मुझे प्रसनता होगी महराज मुझे जितना ग्याद था और जो बताने का आदेश दिया गया था वह सब मैं कह चुका हूं इसके आगे सब्तरशी गण से मेरा प्रणाम कहकर यह कह दीजेगा कि उनकी आज्यां का पालन होगा मैं उन महराजी एशस्वी भाव हुआ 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 है कि यह श्यास्वी भाव यह सब्तरशियों आप ज्यान के साथ आकाश है विद्या के साथ सागर है हर वो व्यक्ति आपकी महांता को पहचानता और मानता है जो ज्यान और विद्या के शब्दों से परिचित है अपने तुछ सेवक प्रहाद का प्रणाम स्विकार करें स्थान ग्रहन करें राजिन हे रिशिगण यद्यपिया आपके समक्षाना आपका सत्संत पाना अपने भीधर ही सवभाग्या और गौरव का विशे है परन्तु आपके अन्य था शांत दिखाई देते ज्यानी मुखों पर चिंता और दुख के लक्षन देखकर मैं ये प्रश्ण पूछने का सहस कर रहा हूं ये क्या कोई संकट है कोई समस्या है यदि है तो मुझे आदेश दीजिए इश्वर में चाहा तो मैं उस समस्या का अवश्य समाधान करूंगा समराड प्रहलाद क्या आपको ग्यात है कि आपके राज्य में अपहरण की एक अप्रिय और लज्जा जनक घटना घटी है नहीं रिशिगर्ण मुझे इस बात का घ्यान नहीं है परन्तु आप कह रहे हैं तो सत्य ही होगा यह सत्य है राजन अपहरण एक अक्षम में अप्राध है मुझे दुख है कि मेरे राज्य में ऐसी अप्रिय घटना घटी और मुझे उसका घ्यान नहीं किसने किया है यह अप्राध यह दुश्कर्म मुझे उसका नाम बताईए उसका नाम सुनकर आपको और भी दुख होगा मैं फिर बियानुरोत करूंगा कि आप मुझे उसका नाम बताए तो सुनिए उस अप्राण करता उस अप्राधी का नाम युवराज विरोचन है युवराज विरोचन नहीं ये ये असंभव है आप हमारी बात पर संदे कर रहे हैं महाराज नहीं रिशिकर्ण मैं तु केवल अपने आश्चरे और दुख का प्रदर्शन कर रहा था विरोचन नहीं अपराद किया है ये मेरे लिए बहुत ही लज्जा और दुख का विशेह अपराद की गंभीरता इस सक्ते से और भी बढ़ जाती है कि उराज ने एक रिशी पुत्री का अपरण किया है रिशी पुत्री का एश्वर किस रिशी पुत्री का अपरण किया है उसने रिशी वत्स की कन्या दीपावली का अपरण आपके पुत्र विरोचन ने उनकी कुटी में जाकर दीपावली का अपरण किया है राजन सबसे पहले तो मैं आप सबसे विशेष्टा रिशी अंगीरा से इस अप्रिय घटना और इस घोर अप्राद के लिए एक शमा मांगता हूँ हम ये जानना चाहते हैं कि आप इस विशे में क्या करेंगे हे रिशिगण मैं आपको आश्वासन देता हूँ कि मेरा न्याय एक सामान्य नागरिक और युवराज में भेद नहीं करता इस विशे में भी न्याय होगा और उचित न्याय होगा मुझे आग्या दीजिए मैं एक शण भी विलम नहीं करना चाहता पुत्री आयुष्मान भवा पुत्री यदि मुझे अनुमान लगाने में भूल नहीं हो रही है तो तुम रिशिवत्स की पुत्री दीपावली हो और यदि मुझे से अनुमान लगाने में भूल नहीं हो रही है तो आप कोई और नहीं युवराज विरोचन के पिताश्री समराथ प्रहलाद है तुम्हारा अनुमान बिलकुछ सत्ते है पुत्रे प्रणाम समरात मेरे नेत्रस वभाक्यशाली है कि उन्हें महान विश्णुभक्त समरात प्रहलात के साक्षात तर्शन प्राप्त हुए परन्तु इस समय आने का कष्ट किया है तो लक्ष केवल मुझे तर्शन देना तो नहीं हो सकता तुम्हारा ये अनुमान भी सत्ते है पुत्री मैं तुम्हें यहां से ले जाने आया हूँ तुम्हें मेरे साथ चलना होगा जो आग्या समरात चलो पुत्री रुख जा पुत्री मुझे खेद है माराज आप दिपावली को यहां से नहीं ले जा सकते हैं क्यों गुरुदेव आपको क्या पत्ती है देवी दिपावली मेरे पास युवराज विरोचन की धरोवार है और मैं युवराज की अनुमती के बिना इसे यहां से नहीं जाने दूँगा युवराज विरोचन इसकन्या को इसकी अनुमती के बिना यहां ले आये थे जो एक अनुचित कारे था गदा भी अनुचित नहीं था विरोचन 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 होने के अधिकार का प्रेयोग कर इसे यहां ले आया था और मैं अपने राजा होने के अधिकारों का प्रेयोख करके इसे यहां से ले जा रहा हूँ और यदि मैं इसे यहां से ना ले जाने दूंतो तो मैं अपने शिश्य धर्म से मूँ मोडने पर विवश हो जाओंगा गुरुदेव अर्थात मुझे दुख तो होगा कि जिस गुरु के चर्णों में बैठकर मैंने शस्त्र विद्या सीखी थी उसी गुरु के विरुद्ध मुझे शस्त्र उठाना पड़ेगा अच्छा मुझे बड़ी प्रसन्हता होई अपने योग शिश्य से ये बाते सुनकर किंदु मेरा उत्तर भी सुनलो मैंने जिस योग शिश्य को युद्ध नीती सिखाई थी मैं उससे युद्ध करने पर विवश हो जाओंगा पर इसका मुझे कोई दुख नहीं होगा लुक जाए गुरुदेव लुक जाए महाराज यदि मेरे कारण मेरे पिता और गुरु को एक दूसरे के फिरुद्ध शस्त्र उठाना पड़े तो ये मेरा आत्यांत दुर्भाग के होगा चलो पुत्री पिताश्री आप दीपावली को कहां ले जाना चाहते हैं मैं दीपावली को तुमसे उच समय तक दूर रखना चाहता हूँ जब तक वो स्वयम अपने भविश्य के विशे में कोई निर्णे न कर ले और तब तक तुम उससे नहीं मिल सकते यह न्या है महराज आप इने इस विरोचन को युवराज बनाया था और विरोचन युवराज है और युवराज को किसी भी स्थान पर किसी से भी मिलने का पूल न दिखा रहे विरोचन अब युवराज नहीं है गुरुदेव निर्णे हो जाने तक मैं युवराज के समस्त अधिकारों को स्थगित करने की घोश्रा करता हूँ चलो पुत्री दीपावली भूल मेरी थी मुझे चाहिए था कि दीपावली के यहां आ देगी उसके संग तुम्हारे साथ फेरे करवा देता परन्तु तुम चिंता मत करो वच्स दीपावली तुम्हारी है और तुम्हारी होकर रहेगी जीवन में ये समस्या किसी के भी समक्षा सकती है पुत्री परनतु ये जिसकी समस्या हो उसी को सुल्जानी भी पड़ती है तुम्हीं भी किसी एक ही तठ किसी एक ही डगर का चुनाव करना पड़ेगा जीवन यात्रा दो नौकाओं पर संभब नहीं जानती हो महाराज जानती हो तो फिर मेरे पुत्र विरोचन और रिशी पुत्र सुधनवा में से किसी एक को क्यों नहीं चुन लेती यो व्राज विरोचन कल राजा बनेंगे सारी धर्ती पर उनका राज होगा और रिशी पुत्र सुधनवा भी कल महान रिशी बनेंगे आकाश पर उनका राज होगा अब आप भी बताइए महाराज कि धर्ती और आकाश में मैं किसे चुनलू और किसे ठुकरा दूँ परन्तु ये तो असंभव है देवी कि इन दोनों में से किसी एक में कुछ कम, कुछ अधिक न हो तुम सोचोगी तो इन दोनों में से किसी एक में कोई ऐसा दोश, कोई ऐसा गुर्ण तुम्हें अवश्य मिल जाएगा जो दूसरे में ना हो मैं सोच सोच कर हार गई हूँ, परन्तु विश्वास कीजे, मैंने दोनों में से किसी में भी कुछ कम या कुछ अधिक नहीं पाया मैं तो चक्रा कर रह गई हूँ महाराज मैं बताता हूँ तुमको देवी, विरोचन में एक दोश है क्या? वो तुम्हें तुम्हारी सहमती के बिना, तुम्हारे आश्रम से ले आया उसे इसका अधिकार नहीं था उसके इस अनुचित कारे से, तुम्हारी दृष्णी में उसकी महता, कुछ कम नहीं हुई यह सत्य है महाराज कि जब उन्होंने मेरी कुट्या में आकर मुझे साथ चलने को कहा तो एक पल के लिए मुझे धक्का लगा मैं भहिबीत भी हो गई परन्तु जब उन्होंने मुझे पूरे आदर सम्मान के साथ पुरुश्चुक्रचार्य के आश्रम में रखा और उस आश्रम में भी मुझे उतना ही आदर सत्कार मिला तो मैं जान गई कि युवराज किवल युवराज ही नहीं पर एक चरित्रवान व्यक्ति है लालसा और वास्तना जिनके पास भटक भी नहीं सकती मैं उनके चरित्र से रभावित हूं महाराज तो फिर सुधनवा को भूल जाओ यहां भी तो संभव नहीं है महाराज उनकी परचायां भी मेरे मान आगन का पीछा नहीं छोड़ती यह तो बड़ी जटल समस्या है देवी परन तो इतना जान लो कि तुम्हारे अतरिक्त किसी के पास इसका समाधान नहीं मुझे नहीं लगता कि इसे सुलजाने में कोई भी तुम्हारी साहता कर सकता है और यदि कर सकता है तो मुझे बताओ मैं स्वयम उसका प्रबंद करूँगा मेरी साहता केवल मेरे पिताश्री कर सकते हैं महाराज वो केसे कर सकते हैं तुम्हारी साहता वे ग्यानी हैं महापुरुष हैं रिशी हैं मैं उनके समक्ष अपनी समस्या रखूंगी और फिर वे जिसका भी हाथ थामने का परामर्श देंगे मैं आखे बंद करके उसे स्वीकार कर लूँगी क्योंकि मैं जानती हूं कि वे जो भी निर्ने करेंगे उसी में मेरा भला होगा पिता के लिए तुम्हारे विचार सुनकर मुझे बहुत प्रसनता हुई एक अच्छी पुत्री ही अच्छी पुत्रवधू बन सकती है सम्राट की जैहु रिशिवर वत्स पदार हैं आपसे भेट करना चाहते हैं अरे पुत्री यह तो बड़ी शुब घड़ी है इस समय कुछ और भी मांगा होता तो अवश्य मिल जाता रिशिवर बहुत उत्तम समय पदार हैं उन्हें पूरे आदर और सम्मान सहित यहां ले आओं कि आपके आने से राजभावन पावन हो गया रिशिवर अपने सेवक प्रहलात का साधर प्रणाम स्विकार करें यह स्विभो समराड आपके पुत्री आपके लिए बहुत व्याकुल हो रही थी रिशिवर मैं जानता हूं महाराज और यह क्यों प्रतीक्षा कर रही थी वो भी जानता हूं मैं सारी कहानी जान चुका हूं कितना सुन्दर होगा रिशिवर यदि अपने चरम बिंदों पर आपके पहुंचे इस कहानी का परिणाम आप बताएं मैं? हाँ रिश्यवर जब आपने कहानी सुने लिए तो किसी निशकर्ष पर भी अवश्य पहुच गया हूं महाराज धन्य है किस निशकर्ष पर पहुंचया हूं माराज है कि मेरीुट्री जो भी कह रही है वह आक्ष महाराज मैंने जब सारा वरतांत सुना और अपनी पुत्री की उल्जन को जाना तो मैंने भी समस्या को हर दिश्टिकौन से देखने का प्रयास किया युवराज विरोचन और रिशी पुत्र सुधन्वा दोनों की हर प्रकार की तुलना की, दोनों को जीवन की हर कसोटी पर पर परखने का प्रयात्म किया और फिर उसके बाद अपने आपको उसी स्थान पर पाया, यहां पर मेरी पुत्री खड़ी हाँ महराज, मैं निनने नहीं कर सका, कि युवराज विरोचन और रिशी पुत्र सुधन्वा में से, कौन बड़ा है और कौन छोटा, कौन कम है और कौन अधिक यह समस्या तो उलजती ही चली जा रही, इस उलजी हुई डोर का कोई भी सिरा, हाथ में आई ही नहीं रहा है मुझे विश्वास था, और मुझे क्या, आपकी पुत्री को भी विश्वास था, कि आपके आने से समस्या सुलज जाएगी परन्तु आपने तो इसे और भी उलजा दिया, क्या दीपावली का जीवन बिना माजी के उस नावका के भाती है, जो बीच धारा में अठकी रहेगी मैं स्वयम भी यही सोच सोच कर अधिर हो रहा हूं माराज परन्तू करना क्या चाहिए, इसका उपाई क्या है, मुझे तो कोई उपाई नहीं सुचता मैंने एक उपाई सोचा है महराज क्या? यदि यहाँ आपकी पुत्री होती तो मेरी पुत्री? क्या कहना चाहते हैं आप? मैं ये कह रहा हूं माराज, कि आप समराथ है, जीवन की बहुत सी विशमताओं के विशे में आपका ज्यान अधिक है, आप स्वयम धिपावली को अपनी पुत्री मान कर, इसका कन्या दान कर दे, विरोचन और सुधन्वा में से, जिसको भी योग के समझे, चुन ले, हम दोन आपके इस निर्णे को, नहीं संकोच होकर स्विकार कर लेंगे माराज, बहुत कठिन परिक्षा ले रहे हैं आप मेरी, सारा संसार जानता है, कि मैं सदा अपने पिता के प्रेम को तरस्था रहा, परन्तो मुझे उस सागर से, एक भून भी नहीं मिली, इसी कारण, मैं अपनी संतान पर अपने मन का प्यार बर्सा देना चाहता हूँ, अपने पिता शिरी के अंश का प्यार भी, क्या ऐसा पुत्र प्रेमी, ऐसी स्थिती में नियाय कर पाएगा, जिसमें स्वयम उसका पुत्र एक पक्ष हो, क्यों नहीं कर सकता माराज, सारा संसार यह भी तो जानता है, कि पुत्र से प्रेम करने वाले समराड प्रलाद, नियाय से भी उतना ही प्रेम करते हैं, और सुधनवा, जो दूसरा पक्ष है, क्या वो भी मान लेगा? सुधनवा सोचेगा, और ठीकी सोचेगा, कि यदि मैंने अपने पुत्र के पक्ष में निर्णे दिया, तो वो पुत्र प्रेम के कारण दिया हो, नियाय प्रेम के कारण नहीं, यदि मुझे समस्या को सुलजाना है, तो सुधनवा के सहयोग के बिना समभब नहीं, मुझे सुधनवा के पास जाना हो, अभी, इसी समय, सब शुभ होगा पुत्री, सब शुभ होगा, देखा कमलेन, वही हुआ जिसका मुझे भह था, पैत्य गुरु शुक्रा चाये की दी हुई शिक्षा, अपना रंग दिखा रही है, मुझे भह इसलिए लग रहा है, कि रिशी अंगिरा ने ये निर्णा लेने का भार, पुत्र प्रहलाद पर डाल दिया है, कि सुधनवा और पात्र में अधिक स्रेष्ट कौन है, अपने अपने ख्षेतर में तोनों ही स्रेष्ट है, एक महां तेजस्वी रिशी है, तो दूसरा उतना ही महां योध्धा है, पुत्र प्रहलाद इतना कठिन निर्णे कैसे ले पाएगा? हाँ महा देवी, मिस्संदे ये निर्णे बहुत कठिन होगा, परन्तु ये एक अवसर भी तो है पुत्र प्रहलाद के लिए ये जानने का, कि पिता प्रहलाद और राजा प्रहलाद दो भिन्द भिन्द व्यक्तित्व हैं, जिस प्रकार योग ये तोल के लिए तुला के दोनों पलडों का संतुलित रहना आवश्यक होता है, उसी प्रकार प्रजा का न्याय करते समय राजा का भी संतुलित होना बहुत आवश्यक होता है महा देवी, सिंगहासन पर बैठने के उपरांद एक राजा को ये जान लेना चाहिए महा देवी, कि अपने परिवार और अपनी प्रजा के साथ उसका संबंध एक समान है, वो ना तो किसी का पिता है, ना किसी का पुत्र और ना ही किसी का भ्राता, यदि पुत्र प्रल्हाद को इतिहास बनाना है महा देवी, तो उसे अपने निश्पक्ष नयाय का प्रमान देना होगा, आप तो बस अपने पुत्र प्रल्हाद के विवेक पर विश्वास कीजिए, देखा तुमने आश्रम और तपोवन का प्रभाव पुत्र, महाराज प्रहलाद को विवश होकर, गुरु शुक्राचार के यहां से दीपावली को ले जाना ही पड़ा, तो अब दीपावली कहा है पिताश्री? चिंतित होने का कोई कारण नहीं है, पोत्र वो सुरक्षित है, वो महाराज प्रहलाद के निजी अतित्र ग्रह में है, पर उन्तो अब देखना ये है, कि न्यायप्रिय महाराज प्रहलाद, अब क्या निर्णा लेते हैं? सेवक प्रहलाद आपको कोटी-कोटी प्रणाम करता है, तेजस्वी भाव, ये रिशी पुत्र सुधनवा, आप भी मेरा अप्रणाम स्विकार करें, ये शश्वी भाव, आपको ये सूचना तो मिल ही गई होगी, कि देवी दीपावली, अब कुलगुरु शुक्राचारे के आश्रम में नहीं, पिता के सनरक्षन में है, मैं आपसे विशेष्टा सुधनवा से एक अनुमती लेने आया हूँ, अनुमती? उससे किस बात की अनुमती चाहिए आपको राजन? रिशी वत्स ने अपने पुत्री का भविश्य मेरे हाथों में सौप दिया है, मैं कुछ समझा नहीं, राजन, उन्होंने मुझे आदेश दिया है, कि उनकी पुत्री दिपावली के भविश्य का निर्णे मैं करूँ, दिपावली जिस असमंजस में फस गई है, उसे उस असमंजस से बाहर मैं निकालू, उसके पती के रूप में, फिरोचन और सुधनवा में से, किसी एक को मैं चुनू, अर्थाथ, आप अपने निर्णे सुनाने आये हैं, राजन। नहीं, रिशिवा, इस विचित्र समस्या के दो पक्ष है, एक, मेरा पुत्र युवराज विरोचन, और दूसरा, आपका पुत्र सुधनवा, नियाधीश बनने के लिए, मुझे अपने पुत्र की अनुमती की आवशक्ता नहीं है, क्योंकि वो मेरा आज्याकारी पुत्र है, रिशिवार, मुझे आवशक्ता है आपके पुत्र सुधनवा की अनुमती की, क्योंकि वो दूसरा पक्ष है, उसकी अनुमति के बिना मैं न्यायाधीश का दायत्वच स्विकार नहीं कर सकता महराज जिस समस्या में एक पक्ष आपका पुत्र है क्या आप समस्ते हैं ऐसी इस्थिती में आप मिश्पक्ष न्याय कर पाएंगे ये तो विश्वास है कि न्याय कर पाऊंगा ये विश्वास नहीं कि उसे दोनों पक्ष न्याय मान ही लें धिपावली एक है उसके प्रेमी दो है धिपावली को बाटा नहीं जा सकता है उसे विभाजित नहीं किया जा सकता वो किसी एक को ही मिलेगी और जिसे न मिली वो मेरे न्याय को न्याय ही मान ले इस पर मुझे संदे है रिशी पुत्र सुधन्वा क्या आपको मेरा न्याय धीश बनना अस्वेकार है महराज प्रहलाद आपका परस्ताव मानने के अतरिक्त मेरे पुत्र के पास दूसरा मार्ग बचाई नहीं है नहीं रिशीवा यदि सुधन्वा नहीं चाहेगा तो मैं कभी बीच में नहीं आऊँगा किसी और को ये कारे सौंपने का प्रयास करूंगा मुझे स्विकार है राजन मैं अपना जीवन भाग्य आपके हथ सौपना हूं तो मैं ये समझें कि आप मुझे स्वेच्छा से अनुमत्य दे रहे हैं जी राजन मुझे आपका नियाया अधीश बना सुईकार है अबजगेद रिशिवा प्रनाम आशमान् भाग्य पर 빠नाम रिशिपटर प्रणाम रिशिपृत्र लूग रानाम गुरो दे, कि आयुश्मान भाव आपने मुझे स्मर्ण किया था कुरते हैं हो वत्स मैंने तुम्हें बुलाया था आग्या दीजे कुरते हैं महराज प्रलाद ने पीपावली को तुम्हारे लिए या रिशी पुत्य सुधन्वा में से किसी एक को चुन्ने का निर्ण अपने हाथों में कि महराज अपनी नया प्रीता के लिए जख प्रसत है कि इसलिए मुझे चिंता हो रही है कि इसमें चिंता की क्या बात है कुरते है कि मुझे ये चिंता है बत्स कि वह के वाली है सिद्ध करने के लिए कि वह नयाय प्रीया है और तुम उनके पुत्त्र हो कोई नेड़ने तुम्हारे विरुद्धना दे दें तो मुझे क्या करना चाहिए गुरुदेव मेरे मस्तिश्क में एक योजना ने जन्म लिया है अब तुमको नीती का आश्रह लेना महराज प्रलात पत्दवाव बढ़ाने के लिए तुम्हें अपनी दादी श्री राजमाता कायदु के पास जाना चाहिए राजमाता तुमसे बहुत इसने करती है और महराज उनसे बहुत प्यार करती है यदि राजमाता तुम्हारे पक्ष में हो गई तो महराज विवश्च होकर तुम्हारे पक्ष में नर्ण है देंगे तो आग या कुरते ऐसे गुरू को क्या कहें क्या दे उसको मा नीति वच्छन के नाम पर जो वाटे अग्या आज प्रेम के नाम पर सुलगी है जो आग जलते हैं इस आग में देखे किसके भाग देखे किसके भाग जो सुनेगा ये पुरान पाएगा सुख और ग्यान पाएगा सुख और ग्यान धर्म को ही धर्म जान प्रेम की तुछेर तान पीत युग बता रहे है पीत युग बता रहे है सह्थे पथ पे चल सो जान विश्ण विश्ण पूरान विश्ण पूरान